आप सभी श्रोता बंधुओं को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आइए आज हम सभी बेर खाने के फ़ायदे और नुकसान के बारे में जानते हैं। बेर एक मौसमी फल है, यह एक ही मौसम में होता है और इसमें कई तरह के फल मिल जाएंगे। जब यह कच्चा होता है हरे रंग का होता है और जब यह पक जाता है तो यह लाल और हल्का भूरे रंग का हो जाता है। खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होता है। बेर को चीनी खजूर भी कहा जाता है क्योंकि यह चीन में कई प्रकार की दवाइयाँ बनाने में उपयोग होता है। बेर खाने के बहुत सारे लाभ हैं। इसको इंग्लिश में बेरी कहा जाता है। इसमें बहुत मात्रा में कैलोरी होती है, लेकिन इसके अंदर में बहुत से पोषक तत्व हैं जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत लाभदायक हैं। आज हम आपको बता रहे हैं इसके फ़ायदे और नुकसान के बारे में। सबसे पहले बेर खाने के फ़ायदों के बारे में जानते हैं। इसमें कई तरह के अमीनो एसिड पाए जाते हैं जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छे होते हैं। अगर हमारे शरीर में यह अमीनो एसिड सही मात्रा में हो तो हमारे शरीर का 50 परसेंट पोषण पूरा हो जाता है। इसके साथ साथ जिन लोगों को अनिद्रा की प्रॉब्लम है वह भी ठीक हो जाती है। कैंसर होने से रोकता है। इसमें पाए जाने वाले न्यूट्रिशन हमें कैंसर से बचाता है। अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो बेर आपके लिए बहुत ही बढ़िया फल है, क्योंकि बेर में बहुत ही कम फैट होता है जो कि आपके वज़न कम करने में मदद करता है। बेर खाने से आपका पेट भरा भरा रहता है, जिसकी वजह से आप ओवर ईटिंग से बच सकते हैं। अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा खाना नहीं खाएंगे तो आपका वज़न जल्दी कम होने लगेगा। यह पाचन तंत्र को ठीक करने में मदद करता है और इसके साथ साथ यह कब्ज़ ठीक करने में भी मदद करता है। अगर आपका पाचन तंत्र सही रहता है तो आपके पेट में अफारा नहीं रहेगा और आपका खाना आसानी से पच जाएगा। इसमें मौजूद कैल्शियम और विटामिन हड्डियों को मजबूत करने में, अगर आपकी हड्डियों में दर्द रहता है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसका ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। यह बालों के लिए बहुत बढ़िया होता है। इसमें मौजूद पोषक तत्व बालों को घना और हेल्दी बनाए रखने में मदद करता है। लस्सी के साथ बेर खाने से पेट दर्द दूर हो जाता है। जिन लोगों को फोड़ा फुंसी होती है उनको इसका सेवन करना चाहिए। यह कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है, जो कि दिल के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। खांसी होने पर बेर का जूस पीने पर यह फ़ायदा मिलता है। बेर में बहुत से ऐसे मिनरल्स पाए जाते हैं जो कि हमारी प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत बनाते हैं, जिससे हमें बीमारियों के खिलाफ लड़ने में काफ़ी मदद मिलती है। अगर हमारा प्रतिरक्षा तंत्र कमज़ोर होता है तो हमें जल्दी बीमारियां लग जाती हैं और बार-बार हम बीमार पड़ते रहते हैं। इसलिए अगर आप बेर का रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो आप कई तरह की बीमारियों से बच सकते हैं। अगर आपको चोट लग गई है तो आप बेर को पीसकर और इसमें तेल मिलाकर इसका लेप बना लीजिए और अपने जख्म वाले स्थान पर लगाकर ऊपर से पट्टी कर लीजिए। इससे आपका जख्म जल्दी ठीक हो जाएगा और कोई इन्फेक्शन भी नहीं होगा। बेर खाने के कुछ एक नुकसान भी होते हैं, वो भी हमें जानना ज़रूरी होता है दोस्तों। तो आइए जानते हैं बेर खाने के नुकसानों के बारे में। ज़्यादा मात्रा में बेर का सेवन करने से गैस की प्रॉब्लम हो जाती है। अगर आपको मधुमेह है तो आपको इसका सेवन ज़्यादा नहीं करना चाहिए। बेर खाने के बाद आपको अपने दांत ब्रश करना चाहिए, क्योंकि यह दांत के लिए थोड़ा नुकसानदेह है। बेर के ऊपर की स्किन जल्दी सी पचती नहीं, इसीलिए बेर को थोड़ी देर चबा के खाइए। अगर आपको शुगर है तो आप इसका सेवन सावधानी से करें या इसके सेवन से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछ लें। इसके अलावा आपके पास कोई सवाल है या कुछ दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी औषधि आप सभी के लिए बेर के फ़ायदे एवं नुकसान से जुड़ी हुई। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे मित्रों कुछ एक ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के जो आपके लिए बेहद लाभकारी और कारगर होंगी। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।